लेकिन डाउ की ये स्ट्रेंथ अभी बरकरार रहेगी। ऑल्सो गिवन द फैक्ट कि हम कच्चे तेल को इग्नोर नहीं कर सकते हैं, ठीक है वो स्लो डाउन के कंसर्न में पिटा हुआ है, लेकिन हमारे लिए तो हम तो बिग बायर हैं।
हज़ार पॉइंट की तेजी की बात तो हम कल भी कर रहे थे कि डाउ लगभग लगभग हज़ार पॉइंट की तेजी के लिए तैयार हो रहा है।
हाँ, आपने कहा था, करेक्ट,
वापस से एक बार चौंतीस हज़ार चौंतीस हज़ार दो सौ तक जाने की तैयारी है, तो चार सौ पाँच सौ पॉइंट तो और बचे हैं। तैंतीस हज़ार दो सौ से आकर घूमता तो ठीक था, लेकिन तैंतीस हज़ार चार सौ के आसपास से ही घूम गया है। सो आई थिंक डाउ के लिए ब्रॉडर रेंज नेहा अभी तैंतीस हज़ार तैंतीस हज़ार दो सौ नीचे सपोर्ट है, तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस चौंतीस हज़ार तीन सौ चौंतीस हज़ार पाँच सौ ऊपर रुकावट की जगह है।
ठीक है,
तो इस बीच में ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहेगा, दो दिन आपको भागते हुए दिखेगा।
ठीक है,
हो सकता है आजकल में एक बार चौंतीस हज़ार हो जाए और वहां पर फिर से थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आए, तो डाउ कोई बहुत तेजी या बहुत मंदी दिखाने के मूड में नहीं है।
ठीक है, होल्ड आउट करेगा लेकिन ठीक, ठीक है,
हाँ, मतलब टाइम पास ही करना है। टाइम पास करने के भी दो तरीके हैं, एक छोटी सी रेंज, एक थोड़ी सी बड़ी रेंज।
हाँ,
एक दिन दो दिन का देखना है तो आप रेंज छोटी कर लीजिए, आपको हफ्ते भर का व्यू लेना है तो थोड़ी सी बड़ी कर लीजिए। हमें कौन सा डाउ का रोज का रोज रेंज निकालना है, तो इसलिए मैं थोड़ी सी बड़ी रेंज लेता हूँ।
सही बात,
और थोड़ी सी बड़ी रेंज डाउ की है तैंतीस हज़ार चौंतीस हज़ार पाँच सौ, चौंतीस हज़ार पाँच सौ सतासी का हाई डाउ ने बनाया इस पूरे रनअप में, अभी वाले में, तो उसके आसपास जाके इसको रुकना है।
हम्म हम्म
तैंतीस हज़ार दो सौ तीन सौ के आसपास सपोर्ट लिया है तो तैंतीस हज़ार के आसपास सपोर्ट है अच्छा। तो इस पंद्रह सौ पॉइंट की रेंज को एंजॉय करो। उस हिसाब से जैसा डाउ डाउ फ्यूचर से कमाल दिखाए, या तो एक दिन पहले या नेक्स्ट डे, उसके हिसाब से आपको ट्रेड करना है, ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं है। कुछ नहीं हो रहा, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है। किसी भी ट्रिगर में कोई ऐसी खास खराबी है नहीं, न आपके बॉन्ड यील्ड्स बढ़ रहे हैं अमेरिका में, न आपका डॉलर इंडेक्स बढ़ रहा है, कच्चा तेल धीमे धीमे गिर रहा है, पाँच दिन गिर गया।
हम्म। बाय द वे हमारा जो Crude Oil बास्केट है पिछहत्तर पे आ गया।
वेरी गुड, आप ऐसे कम लाती रहिए, बहुत बढ़िया। हाँ, ऐसा मत कीजिए आप, आप जो नहीं होता मैं उसी के लिए आपको कहता हूँ, आपने अच्छा किया तो मैंने वो भी बताया। <laughs> तो कच्चा तेल तो हमारे लिए सबसे बेस्ट चीज़ है, भले हम रोज उसके देख के बढ़े ना बढ़े।
बिल्कुल
अब कई लोग दुखी होते हैं, इतना नीचे आ गया सर, आप तो कहते थे कच्चे तेल से बढ़ेगा, अब क्यों नहीं बढ़ता? आ गया ना, लाइफ आई पहले ही बना लिया है। हाँ, रोज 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 डे टू डे कोरिलेशन, ये तो मार्केट की प्रॉब्लम है ना आ, कि जो हम चाहें वैसा हो सकता है, लेकिन जब हम चाहें
नहीं, तब हो ये जरूरी नहीं
तब हो। ये काम तो ये अपनी मर्जी से ही करेगा, हमारे कहने से नहीं करेगा।
करेंगे, बिल्कुल सही बात है,
करेगा सही डायरेक्शन में, लेकिन इसकी मर्जी से कि कब करना है। सो आप डायरेक्शन डिसाइड कर सकते हैं, लेवल डिसाइड कर सकते हैं, लेकिन एग्जैक्ट टाइम कभी डिसाइड नहीं कर सकते।
वेरी ट्रू। लेकिन सर इस बीच एक और अच्छा डेटा आने की तैयारी में है, वो है आ, हमारे inflation का डेटा। 12 दिसंबर को आंकड़े आने हैं और उससे पहले जो पोल्स में पढ़ रही थी हाँ। अर्थशास्त्रियों के, वो इस तरफ इशारा कर रहे हैं टॉलरेंस बैंड के तो अभी भी ऊपर है, दो से छह परसेंट का जो आरबीआई का टॉलरेंस बैंड है उसके ऊपर है। लेकिन अच्छी बात यह कि नाइन मंथ लो 6.4 और 6.35 इसके आसपास का नंबर बताया जा रहा है।
अभी तो और गिरेगा। हाँ, ये यही वाला गाना लगाओ inflation के लिए, अभी तो और गिरेगा। और देखिए आना ही है हमारे तो लिए, हमारे inflation टॉप आउट कर चुका है और ग्रेजुअली नीचे आना है।
अनुमान 6.3 परसेंट का, लास्ट टाइम 6.7 परसेंट था।
सेवन से हाँ।
हाँ तो 40 बेसिस पॉइंट घटकर आ रहा है। आ, कच्चा तेल जो वापस से घट रहा है, अब ग्रेजुअली इसका इम्पेक्ट आएगा। मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं, कल मैंने आने के बाद पहली बार वापस डीजल टैंक फुल करवाया, रिजर्व में भी आ गया तो सुबह ही उस, तो जनरली रिजर्व में आने के बाद अगर एक आधा राउंड हो जाए तो उस समय सबसे ज़्यादा पैसे देने पड़ते हैं, है ना।
हाँ। हाँ। अच्छा। हाँ।
सो जब आया मैंने देखा तो पाँच हज़ार एक सौ रुपये में टैंक फुल।
ओके।
हाँ, और इसी तरह की सिचुएशन में मैंने पाँच हज़ार आठ सौ रुपये दिए हैं, मतलब आपके छः सौ सात सौ रुपये तो कम हो गए।
क्लियर डिफरेंस दिख रहा है क्लियर हाँ।
हाँ, मतलब इतना इम्पैक्ट तो धीरे धीरे आया है टॉप से 120 डॉलर के ज़माने से अब तक, ऐसा नहीं हफ्ते महीने भर से नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल हाँ हाँ सही बात है। हाँ हाँ।
सो पॉइंट ये कि आपका इन्फ्लेशन इमीडिएटली कच्चे तेल के साथ कम हो जाता है, पेट्रोल डीजल के दामों के साथ कम हो जाता है।
हम्म
आ, ये ये एक बड़ा फर्क है।
हम्म
सो आई थिंक उसका फ़ायदा, और इसमें एक चीज़ मैं याद करना चाहता हूँ, आउट ऑफ द मुझे, मुझे मुझे याद आ गया, और इसकी क्रेडिट मैं देना चाहता हूँ बाजार के एक बड़े दिग्गज को, सुनील सिंघानिया साहब, एबेकस म्यूचुअल फंड के, एबेकस एसेट मैनेजमेंट।
हाँ। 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 अच्छा। आपने उनके साथ अभी चर्चा भी की थी आपने।
हाँ, सुनील जी आए थे शो में दिवाली के वक्त,
हाँ हाँ।
बहुत साफ उन्होंने कहा, अनिल मुझे साठ सत्तर डॉलर आते हुए दिख रहा है, एकदम साफ।
हाँ।
मतलब जब 110 120 डॉलर के आसपास कच्चा तेल हो, उनका बहुत clear cut bold contra call. मैं क्या होता हूँ, जब ऐसी बड़ी चीज आती है ना, जैसे राहुल अरोड़ा साहब बोल के गए पंद्रह हजार निफ्टी आ जाएगा, मैं उसको अंडरलाइन कोमा बोल्ड लेटर में ये सब करवा देता हूँ, है ना, ताकि याद रहे, हमें भी याद रहे, दर्शकों को भी याद रहे, उनको भी याद रहे।
हम्म। हाँ हाँ हाँ। अंडर the coat हाँ। <laughs> सही बात है। हाँ।
तो I don't know, Sunil ji तो इतने बढ़िया बढ़िया बोल्ड कॉल देकर जाते हैं, बहुत डायरेक्शनली स्ट्रांग बोलते हैं। अब उनको याद एक नहीं है, मुझे याद है उन्होंने जो कहा है।
हम्म। <laughs> बिल्कुल।
तो मैं हमारे जितने बड़े दिग्गज एक्सपर्ट आते हैं, मैं याद रखता हूँ कौन क्या कह के जा रहा है, क्योंकि उन्हीं से आपको पता है कि फिर अगली बार किसको पूछना है, है ना।
और जा भी उसी तरफ रहा है। सही बात है, सही बात है हाँ।
सो उनका ये बोल्ड कॉल था कि कच्चा तेल साठ सत्तर डॉलर तक आ जाएगा, अस्सी तो कहीं नहीं गया, सॉरी उल्टा सीधा सैल्यूट है।
वही सैल्यूट हाँ सही, सही बात है बिल्कुल सैल्यूट तो बनता है।
हाँ, तो ये तो ये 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 चीज है। तो आई थिंक कच्चा तेल हमारे लिए जो अगर पचहत्तर छिहत्तर पे है, अब टिका रहे, अस्सी के ऊपर ना जाए, हम उसमें ही खुश है, और सत्तर कर दें आप तो बहुत ही बढ़िया।
हाँ सही बात। पिछहत्तर तो आ ही गया और हमारा तो क्रूड बास्केट वैसे भी मेहरबानी जो दूसरे डेस्टिनेशन से आ रहा है तेल तो उस वजह से हम देख ही रहे हैं।